तो अब हम क्या करेंगे, इसका नाइन का, इसके हम फैक्टर निकालेंगे नाइन के। तो नाइन का फैक्टर कौन कौन सा है? देखते हैं हम। वन इंटू नाइन है ना? दूसरा है थ्री इंटू थ्री और है नाइन इंटू वन। ठीक है बच्चों? वन, टू के टेबल में नाइन नहीं आता है, थ्री के टेबल में आता है, फोर के टेबल में नहीं आता है, फाइव के नहीं आता है, सिक्स, सेवन, एट, फिर नाइन वन ज़ा नाइन है। ठीक है? अब फिफ्टीन का फिफ्टीन का क्या क्या है? वन इंटू फिफ्टीन, टू के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता है, थ्री के आता है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर आता है ये थ्री फाइव ज़ा, फोर के टेबल में नहीं आता है, फाइव आता है, फाइव इंटू थ्री ज़ा, ठीक है। फिर सिक्स वाले में फिफ्टीन नहीं आता है, सेवन में भी, एट में नहीं, नाइन में नहीं, टेन में नहीं, अलेवन में, ट्वेल्व में, फिर सीधे फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन। तो ये आगे, तो अब इसका कॉमन कौन कौन सा है? तो एक तो वन हो गया है ना, वन फिफ्टीन ज़ा, वन नाइन ज़ा, तो वन से वन से अगर इसको भी मल्टीप्लाई करें तो हमें यही मिलता है, इसको करें तो यही मिलता है, ठीक है। थ्री से थ्री से करें तो ये थ्री से फाइव, थ्री फाइव ज़ा करें तो ये मिलता है, थ्री थ्री ज़ा करें तो थ्री के टेबल में नाइन भी आता है, फिफ्टीन भी आता है, तो इसलिए थ्री भी इसका कॉमन फैक्टर है। Therefore common factor of nine and fifteen is one three. ठीक है, पहले दो निकालने, write the common factors of nine and fifteen, तो ये हमने इनके दो कॉमन फैक्टर्स निकाल दिए, यही दो हैं इनके कॉमन फैक्टर्स। तो अब है ऐसे ही, अब बाकी भी करोगे, ये भी और ये भी, आपको कुछ नहीं करना, आपको देखना है एटीन कौन से टेबल में एटीन आता है और उसी टेबल में उसी को मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी वन भी आना चाहिए। जैसे हमने देखा वन के टेबल में नाइन भी आता है, फिफ्टीन भी आता है, ठीक है, और थ्री के टेबल में नाइन भी आता है, फिफ्टीन भी आता है। ऐसे ही आप देखोगे कौन से टेबल में एटीन भी आएगा, ट्वेंटी वन भी आएगा, है ना। जैसे थ्री है, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो थ्री इनका एक कॉमन मल्टीपल हो सकता है, वन तो है ही, और भी देख लीजिए कौन कौन सा है, ठीक है। अब है यहाँ पर write first five multiples of three five nine eleven. ये कुछ भी नहीं है, सिंपल मल्टीप्लिकेशन है। जैसे आप खुद मल्टीप्लाई पढ़ेंगे, ए पार्ट थ्री का। थ्री का मल्टीप्लाई थ्री का टेबल पढ़िए। थ्री वन ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री थ्री टू ज़ा सिक्स थ्री थ्री ज़ा नाइन थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन ठीक है? तो हमें फ़र्स्ट फाइव ही लिखने हैं तो आगे one two three four five ठीक है? ऐसे ही फाइव का भी आप करेंगे फाइव वन ज़ा फाइव फाइव टू ज़ा टेन फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन है ना? तो फाइव तक ये फाइव और फाइव तक टेबल पढ़ना है फाइव का तो वो सारे लिखने हैं यहाँ पर, ठीक है? ये हो गए फ़र्स्ट फाइव मल्टीपल्स ठीक है? जो हम टेबल पढ़ते हैं, जो उसका, जो दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करके जो प्रोडक्ट मिलता है, वो हो गया उसका मल्टीपल क्या हो गया उसका मल्टीपल तो यहाँ पर भी वही करना है, ठीक है बच्चों? यह आ गया थर्ड वाला क्वेश्चन अब है फोर्थ वाला। Write first two common multiples of five and six तो कॉमन मल्टीपल्स हमें देखने हैं, वो देखने हैं जो फाइव के टेबल में भी आ जाए और सिक्स के टेबल में भी आ जाए और वही वाले दो लिखने हैं हमें। तो हम एक पार्ट करेंगे इसका। फाइव का पढ़ो। फाइव में क्या क्या आता है? हम इसके मल्टीपल्स पढ़ेंगे, ठीक है? फाइव वन ज़ा फाइव फाइव टू ज़ा टेन फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ठीक है? फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव फाइव एट ज़ा फोर्टी फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव फाइव टेन ज़ा फिफ्टी फाइव इलेवन ज़ा फिफ्टी फाइव फाइव ट्वेल्व ज़ा सिक्सटी, ठीक है? हमने यहाँ तक लिखा ये सिक्सटी तक, अब हम सिक्स का देखेंगे। अब देखिए, अगर मैंने फाइव का ट्वेल्व तक देखा तो सिक्स वाला कौन कौन सा आता है इसमें? पहला थर्टी आता है, सिक्स इंटू फाइव ज़ा थर्टी है। फिर अगर सिक्स का टेबल पढ़ेंगे, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स नहीं आता है, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू नहीं आता है, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट नहीं आता है, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर नहीं आता है, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, फिर सिक्सटी आता है। किससे आता है? सिक्स इंटू टेन ज़ा सिक्सटी। तो दो कॉमन मल्टीपल कौन कौन सा आता है इसमें?
थर्टी और सिक्सटी। अगर हम एक का पहले एक का टेबल लिखेंगे, वो देखेंगे वो कि हमारा जो दूसरा नंबर है उसमें भी वो आते हैं, कौन कौन से आते हैं, पहले वाले में ही हमें पता चलेगा कि भाई हमारा जो नेक्स्ट नंबर है ये सारे उसमें आते हैं कि नहीं, तो हम ये निकाल सकते हैं। नहीं तो अगर वैसे समझ नहीं आता है तो जैसे मैंने यहाँ पर फाइव के सारे मल्टीपल्स लिख दिए, ठीक है, ट्वेल्व तक के मल्टीपल्स लिख दिए, तो दूसरे नंबर के भी आप वैसे ही मल्टीपल्स लिखेंगे तो देखेंगे वो नंबर आपस में कौन कौन सा मिलता है, ठीक है।
छोड़िए ना तू। ओ अनिशी
Therefore first two common multiples of five and six are are कौन कौन सा है, थर्टी सिक्सटी, ठीक है। तो आप आंसर में फिर ऐसे लिखेंगे, ठीक है बच्चों। अच्छा, अब है which of the following number are divisible. तो ये आपको तो अब मैं आपको एक टिप दे सकती थी इसमें तो, लेकिन अभी आप छोटे हैं उसके लिए, इसलिए आप सीधे इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। जैसे मैं आपको टू वाला तो इजी है, टू वाला आप कर सकते हो, मैं फोर वाला आपको दिखाती हूँ, ठीक है। अब जैसे ये बी पार्ट में दिखाती हूँ, बाई फोर, बाई फोर, तो कौन सा है पहला, four nine four zero, four nine four zero, four, four one ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट आया तो नाइन में से एट तो वन, इधर आ गया वन तो हो गया फोर्टीन, ठीक है।
बोला क्या था मैं इधर चाय।
फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व, फोर्टीन में से ट्वेल्व गया तो टू, इधर आया बन गया ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ठीक है।
उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है कोई।
अब दूसरा है nine forty divided by four, पहला वाला हो गया, हो गया जी, पूरा डिवाइड होता है इससे। अब दूसरा वाला देखते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, नाइन, नाइन में से एट गया तो वन, वो वन इसके पास आ गया, हो गया फोर्टीन, फोर्टीन आया तो, अ, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फिर टू बचा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर से पूरा डिवाइड होता है, ठीक है, ये नंबर भी आ गया। अब ये, ये वाला देखते हैं, two five two eight zero divided by four. फिर से फोर वन ज़ा फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, वन बच गया, ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फोर निकला तो वन, ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, ये ज़ीरो ऊपर आएगा। ठीक है, कम्प्लीटली हो गया। हाँ जी, ये नंबर भी हो गया। अब है five six two, five six two divided by four, four one ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, वन बचा इधर गया सिक्सटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, टू रिमाइंडर आ गया है ना, टू यहाँ पर बच गया, तो इसलिए ये यहाँ पर टू जो बच गया तो उसका फोर से नहीं हो रहा है डिवाइड, तो ये आधा ही रह गया, तो इसलिए ये नहीं हो रहा है फोर से। ठीक है, अब है four nine six, four nine six,
सीसी निकालूँगा बाहर।
four से, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, नाइन में से एट तो वन, ये वन इधर गया, सिक्सटीन के सिक्सटीन बन गया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो ये भी कम्प्लीटली हो रहा है।
सीसी निकालना।
अब यहाँ पर एक चीज़ है, यहाँ पर एंड पे फाइव है, फाइव वाला एंड पे अगर यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं हम इवन से और एंड पे ऑड है फाइव, तो ये मुश्किल से ये डिवाइड होगा, ये डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, आप एक ट्राई कर लीजिए फिर से, देखो three six two five divided by four, four one ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, फोर सिक्स ज़ा फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, बच गया वन। ठीक है, तो इसलिए ये पूरा नहीं हो रहा है, इसमें वन रिमाइंडर आ रहा है, ये पूरा नहीं हो रहा है, तो इसलिए ये भी नहीं है। तो therefore numbers divisible by four are कौन कौन सा है, four nine four zero, four nine four zero, nine four zero, two five two eight zero, फोर नाइन सिक्स ठीक है? तो ये नंबर्स है। ऐसे ही आप टू से भी करोगे तो और फाइव से भी करोगे तो फिर देखोगे कौन कौन सा आप इसी तरीके, अगर ये तरीका नहीं आता है तो सिंपल डिवाइड करोगे आप। जैसे डिवाइड करते हैं वैसे भी कर कर सकते हैं। ये सिंपल मेथड है डिवीज़न का। तो ये भी आप कर सकते हो। तो और अगर नहीं भी आया तो सिंपल डिवाइड कर लेना है आप ऐसे नंबर लिख के, ऐसे फोर नाइन फोर ज़ीरो फिर टू से तो फिर सीधे डिवाइड करना। तो जो जो जिसका रिमाइंडर कुछ भी नहीं आएगा ज़ीरो आएगा रिमाइंडर तो वो वो डिविजिबल है टू से और ऐसे ही फाइव से भी। ठीक है बच्चों? अच्छा अब आ गया H C F H C F मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो ये अब हम कैसे करेंगे? ये पहला वाला पार्ट में दिखाती हूँ। A part twelve and sixteen हम क्या करेंगे? हम जो बड़ा वाला नंबर होगा, उसको डिवाइड करेंगे छोटे वाले नंबर से। छोटा कौन सा है? ट्वेल्व। ट्वेल्व से इसको डिवाइड करेंगे। करिए ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व। ध्यान दे देना बच्चों, इंपॉर्टेंट स्टेप्स है ये। आप वन सिक्स में से टू तो कितना बचा? फोर। शाबाश, वन में से वन तो कुछ भी नहीं। अब यहाँ पर ये फोर बचा। अब ये फोर से क्या करेंगे हम? इस फोर से इस नंबर को डिवाइड करेंगे। अब ये नंबर अंदर आएगा इधर, तो ये फोर से डिवाइड करेंगे। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये पूरा हो रहा है इससे डिवाइड, ठीक है। अब ये फोर बचा। अब हम इस फोर से देखेंगे सिक्सटीन डिवाइड होता है कि नहीं। हम क्या करेंगे, हम एक और बार अब इस फोर से, ये जो फोर है यहाँ पर, इस फोर से इस सिक्सटीन को डिवाइड करेंगे। किया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, कुछ भी नहीं बचा। अब इस फोर से ये नंबर भी डिवाइड हो रहा है और ये नंबर भी डिवाइड हो रहा है और कंप्लीट डिवाइड हो रहे हैं, तो इसका मतलब है ये इसका एच सी एफ है, ये फोर एच सी एफ है। Therefore H C F of twelve and sixteen is four, ठीक है। तो ये हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर देखेंगे कि भाई ऐसा कौन सा नंबर है, बड़ा वाला नंबर है जिससे इसको भी डिवाइड होता है और इसको भी डिवाइड होता है। तो इसमें सिंपल मेथड है, ये 16 को हम 12 से डिवाइड करेंगे, आ, मतलब बड़े नंबर को छोटे नंबर से डिवाइड करेंगे। जैसे यहाँ पर भी बड़ा नंबर है, इसको हम इस छोटे नंबर से डिवाइड करेंगे। फिर आ, उसके बाद जो हमारे पास रिमाइंडर आएगा उस रिमाइंडर से पहले जिससे डिवाइड किया था उस नंबर को डिवाइड करेंगे, ठीक है। फिर अगर उधर भी आंसर नहीं निकला, कोई बात नहीं, उस नंबर को फिर से फिर जो इधर रिमाइंडर आएगा, जैसे अगर यहाँ पर रिमाइंडर आता फोर आता रिमाइंडर, ठीक है, तो हम इस फोर को इस फोर को इस फोर से डिवाइड, सॉरी इस फोर को इस फोर से डिवाइड करते जो यहाँ पर रिमाइंडर आ गया तो उसको डिवाइड करते जब तक कि एंड पे रिमाइंडर ज़ीरो नहीं होगा तब तक हमें ऐसे ही ये प्रोसेस दोहराना है, ठीक है। फिर जब जो लास्ट में जिससे रिमाइंडर ज़ीरो आएगा उस नंबर से फिर इन सब नंबर्स को डिवाइड करके देखना है कि वो कम्प्लीटली डिवाइड हो रहे हैं कि नहीं, ये अपनी सेटिस्फैक्शन के लिए कि हाँ भाई इससे हो रहे, नहीं तो वही नंबर होता है क्यों जिससे वो लास्ट में एंड पे जिससे ज़ीरो आएगा, रिमाइंडर ज़ीरो आएगा, वो उसी नंबर से सबको वही इसका कॉमन फैक्टर होता है। फिर हम सेटिस्फेक्शन के लिए क्रॉस चेक करने के लिए उस नंबर से सबको डिवाइड करते हैं, ठीक है बच्चों। तो अभी जो मैंने यहाँ पर ये मेथड बना बताया, इसको याद रखना, इसको कर लीजिए आप बार बार, तो ये आपको पता चल जाएगा, समझ में आ जाएगा। नहीं समझ में आता है व्हाट्सएप पे डाल देना, मैं फिर से समझाऊंगी, ठीक है। अब आ गया एलसीएम जो मैंने आपको दिखाया है, तो अब इसका ये पार्ट हम करेंगे थ्री और फोर का LCM. Simple three four start करेंगे छोटे नंबर से, टू से, टू से थ्री नहीं होता है तो थ्री ऐसे ही आएगा, टू टू ज़ा फोर, तो थ्री थ्री टू का मल्टीपल है ही नहीं, तो इसलिए थ्री से तो इसको टू से तो ये होगा ही नहीं कुछ भी, इस टू के टेबल में थ्री आएगा ही नहीं, इसलिए थ्री ऐसे ही नीचे आएगा। अब टू टू ज़ा फोर, तो टू के मल्टीपल में फोर है, किससे आता है टू से, जब टू और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आएगा। तो फिर लोवेस्ट नंबर कौन सा अभी टू है, टू से करेंगे, फिर से थ्री ऐसे ही नीचे आएगा, यहाँ पर टू वन, ठीक है। यह हमें तब तक करना होता है जब तक नीचे वन नहीं आता है पूरा। अब वन का तो इस वन से तो कुछ नहीं होगा, अब हम थ्री से करेंगे, तो क्योंकि वन से तो सारे ही हो जाते हैं, थ्री से थ्री वन ज़ा थ्री, तो वो हो गया टू। इसको अब हम मल्टीप्लाई करेंगे, two into two into three into one into one, वो हो गया, क्या आंसर आएगा वो टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, तो कितना आ गया ट्वेल्व। तो हम लिखेंगे Therefore LCM of 3 and 4 is 12। ठीक है बच्चों, तो ऐसे ही सारे एलसीएम के क्वेश्चंस आपको मैंने पहले भी कोई बुक में कराए थे, तो ये आपको आते ही होंगे, नहीं भी आएंगे व्हाट्सएप पे डाल देना, मैं सिखा दूंगी। अब आप ये इस सब की प्रैक्टिस करोगे अपने कॉपीज़ पे, तो देख लेना कौन कौन सा आता है, जो नहीं आएगा नोट डाउन करके रख के फिर व्हाट्सएप पे डाल देना, मैं फिर से कराऊंगी। ठीक है, तो और जो आप क्वेश्चंस करोगे उसकी फ़ोटो भी व्हाट्सएप पे डाल देना ताकि मुझे पता चले आपने किया है कि नहीं। ठीक है बच्चों, और हाँ, इससे पहले वाला वीडियो वो बंद हो गया था वीडियो, क्योंकि स्पेस कम हो गई थी इसकी, तो वो बंद हो गया था, फिर मुझे क्लियर करनी पड़ी, तब मैं दूसरा वीडियो बना पाई। तो इसका पार्ट वन भी ज़रूर देख लेना, मैं दोनों पार्ट वन डाल दूंगी, इसका पार्ट वन भी देख लेना और ये पार्ट टू है ये भी देख लेना। ठीक है बच्चों, उसमें पहला वाला क्वेश्चन है और इसमें फिर क्वेश्चन नंबर टू से फिर इस वाले वीडियो में है, उसमें क्वेश्चन नंबर वन है। तो।